Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs session of Competition Community on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस वीडियो सेशन में हम लास्ट वीक मतलब 24 से 30 जून के बीच में करंट के सेक्शन में, खासतौर पे पॉलिटी के सेक्शन में जो भी इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई उनको कवर करने वाले हैं। देखिए, इस वीक हम देखते हैं कि मेनली दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही है जिसको ही मैं हाईलाइट करूंगी और ये दोनों ये दोनों तीनों ही न्यूज़ इंटरनेशनल है। दरअसल आप देखते ही होंगे कि करंट के एक सेक्शन में आपका क्वेश्चन पूछता है अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलनों से, तो दो तीन इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के शिखर सम्मेलन हुए हैं, तो हम उन दोनों तीनों पर ही नज़र डालेंगे। अगर कोई मिसलिनियस न्यूज़ छूटती है तो उसको मैं आपकी नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगी, लेकिन आज की जो दोनों तीनों न्यूज़ होगी वो आपके इम्पॉर्टेंट समिट से होगी। आप लोग अगर न्यूज़ रेगुलरली देख रहे होंगे तो इन समिट्स का जिक्र आप हाल फिलहाल डेली न्यूज़ में, न्यूज़पेपर्स में देख सुन पढ़ ही रहे होंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले let's have a news at a glance, news flash देख लेते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही इस सेक्शन में, कौन-कौन से सम्मेलन हुए। तो भाई सबसे पहले फोर्टीन्थ ब्रिक्स सम्मेलन किया गया, तो जो एनुअल शिखर सम्मेलन होता है, वार्षिक शिखर सम्मेलन ब्रिक्स का, वो आयोजित किया गया है चौदहवें नंबर का। उसके अलावा अड़तालीसवीं जी सेवन बैठक ऑर्गेनाइज की गई है और तीसरी छब्बीसवां चोगम यानी कि कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का सम्मेलन आयोजित किया गया, राष्ट्रकुल देश या राष्ट्रमंडल देशों का भी सम्मेलन आयोजित किया गया। तो भाई इस तीनों हाईलाइट से सबसे पहली बात तो आप देखेंगे कि तीनों ही इंटरनेशनल समिट से रिलेटेड न्यूज़ है, कौन से नंबर के ये शिखर सम्मेलन है और किनके शिखर सम्मेलन है वो इस हाईलाइट से आप देख लें। और जब आप एक एक करके न्यूज़ देखेंगे तो ये शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किए गए उनको देखेंगे। तो देखिए ब्रिक्स का जो सम्मेलन है वो चौदहवें नंबर का है, जो जी सेवन की बैठक है वो अड़तालीसवें नंबर की है, उसके बाद जो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का सम्मेलन है वो छब्बीसवें नंबर का है। क्योंकि तीनों ही जो न्यूज़ है उसकी प्रवृत्ति एक जैसी है, इसलिए देखिए इसमें मैं पहले ही बता देती हूँ कि आपको इन चीज़ों में क्या फोकस करना है। जब भी आप कोई शिखर सम्मेलनों को पढ़ते हैं, कोई इंटरनेशनल पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के मीटिंग्स को पढ़ते हैं, जैसे जी ट्वेंटी की मीटिंग या फिर चोगम की मीटिंग, ब्रिक्स की मीटिंग, इब्सा की मीटिंग या फिर आसियान की मीटिंग, ये जितने आपके इंटरनेशनल जियोपॉलिटिकल ग्रुप है, ये इकोनॉमिक पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं, जब भी आप इनके कोई भी शिखर सम्मेलनों को पढ़ें करंट के तौर पे, तो आप इसमें सबसे पहले देखिए कि कौन से नंबर की मीटिंग है। दूसरा पॉइंट आपको देखना है कहाँ पे आयोजित की गई।
तीसरा पॉइंट आपको देखना है कि इनमें कौन-कौन शामिल हुआ। जाहिर सी बात है अगर कोई, कोई एक पर्टिकुलर ग्रुप की मीटिंग है तो ग्रुप के जितने सदस्य पहले से बने हुए वही शामिल होंगे, पर उस ग्रुप के अलग-अलग सदस्य कौन हैं, मतलब अगर ब्रिक्स देश है तो ब्रिक्स में अलग-अलग देशों को किस प्रमुख ने रिप्रेजेंट किया, ठीक है। तो जो भी राष्ट्र प्रमुख होंगे या जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे अलग-अलग कंट्री के, उनके नाम आपको देखने हैं, ठीक है। जैसे अगर इंडिया किसी ब्रिक की या किसी दूसरे समिट में हिस्सा लेता है तो हम देखेंगे कि प्रधानमंत्री मोदी ने इंडिया से पार्टिसिपेट किया। तो कौन से नंबर की समिट है, कहाँ आयोजित की गई, उसमें पार्टिसिपेट करने वाले लोग कौन-कौन, कंट्रीज कौन-कौन। और उसके अलावा पांचवी चीज़, अगर उसमें से कोई बहुत इंपॉर्टेंट आउटकम निकल कर आता है और अगर कोई बहुत अलग से आउटकम नहीं आता तो इन जनरल किन-किन चीज़ों पर समझौते हुए, किन-किन चीज़ों पर मेमोरेंडम साइन किए गए, किन-किन चीज़ों पे आम सहमति बनाई गई। कई बार ऐसा होता है कि कोई बहुत नई चीज़ नहीं होती है, लेकिन हाँ जो एक वर्ल्ड, एक बहुत वाइड इश्यूज जो होते हैं उनके ऊपर चर्चाएं होती है और सब में थोड़ी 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 चीज़ें रहती है। आपको बहुत डिटेल नहीं पढ़ना है, एक एक पहलू नहीं पढ़ना है कि क्या क्या आउटकम रहा। आपके करंटली बहुत डिटेल ज़रूरी नहीं है कि इन सम्मेलनों का आउटकम क्या रहा, पर एक ओवरव्यू पता होना चाहिए था कि कौन-कौन से मुद्दों पर मेनली आम सहमति बनी है या कौन-कौन से मुद्दों पर चर्चा हुई है या कोई डिसीजन लिया गया, ठीक है। तो आउटकम आप देखेंगे, पार्टिसिपेंट्स देखेंगे, प्लेस देखेंगे, नंबर देखेंगे, यही है ये पूरा डायनेमिक पार्ट। और जाहिर सी बात है जब कोई शिखर सम्मेलन होता है तो उसके स्टैटिक पार्ट में जिस भी ग्रुप का शिखर सम्मेलन हो रहा है उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लीजिए कि भाई अगर चोगम बोल रही हूँ मैं, ब्रिक्स बोल रही हूँ मैं, इप्सा बोल रही हूँ मैं, आसियान बोल रही हूँ मैं, तो उसका फुल फॉर्म क्या है, वो किस चीज़ का एक्रोनिम है, किस तरह का ग्रुप है वो, उसके सदस्य देश कौन-कौन से हैं और वो उसकी स्थापना कब हुई थी, क्यों हुई थी, है ना, ये स्टैटिक पार्ट। तो बिल्कुल आज की ये तीनों ही न्यूज़ जो है, ये पहले डायनेमिज्म में हम देखेंगे कि कौन से नंबर की मीटिंग कहाँ हुई, किसने पार्टिसिपेट किया, क्या इसमें हासिल हुआ हमें, यानी कि आउटकम क्या था। अब फिर स्टैटिक पार्ट में देखेंगे उस पर्टिकुलर ग्रुप का जिसकी सम्मेलन, जिसके सम्मेलन उस ग्रुप का बैकग्राउंड, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया। चलिए इसी ढांचे में हम सबसे पहले ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के बारे में देखते हैं। देखिए ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हुआ तो इसके मेन डायनेमिक पार्ट को मैं डील करूंगी, क्योंकि इससे पहले भी ब्रिक्स के कुछ और अधिकारियों की मीटिंग को मैंने दो तीन बार current affairs में कवर किया और उस दौरान मैंने ब्रिक्स का जो बैकग्राउंड है कि इसकी स्थापना कब हुई, कितने सदस्य देश हैं, किस उद्देश्य से बनाया गया, ये सब मैं पहले ही डील कर चुकी हूँ। तो इन रिटर्न यहाँ पे तो नहीं होगा, थोड़ा सा मैं फिर से आपको रिकॉल ज़रूर करवा दूंगी स्टैटिक पार्ट, बट क्योंकि इसको मैंने ब्रिक्स को पहले भी कई बार डील किया है इसलिए मैं इसके बैकग्राउंड को बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं करूँगी, ठीक है। तो इस शिखर सम्मेलन के सिर्फ जो डायनेमिक हाईलाइट्स है उसको हम पहले देखेंगे, ठीक। तो देखिए it is the annual summit जो कि आयोजित की गई थी चाइना में।
कौन सी तारीख को? 23 जून। 23 और 24 जून को ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का जो विकासशील अर्थव्यवस्थाओं का ग्रुप है, जिसे हम शॉर्ट में ब्रिक्स कहते हैं, उसका एनुअल समिट यानी कि वार्षिक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। कहाँ किया गया? चीन। कहाँ किया गया? चीन का मतलब ये नहीं है कि सबके सब वहाँ पहुँचे थे। जैसे आप पहली लाइन में देख पा रहे हैं कि ये डिजिटल माध्यम से आयोजित किया गया, मतलब कि एक तरह की वर्चुअल समिट थी, ठीक। और इस वजह से कोई एक डेस्टिनेशन पर फिजिकली सब मौजूद नहीं थे, वर्चुअली आभासी रूप से सब मौजूद थे, ठीक है। तो एक डिजिटल समिट हुई चौदहवें नंबर की, चीन में आयोजित की गई। सभी पांच सदस्य देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। पांचों सदस्य देश के जो भी राज्य प्रमुख हैं, कहीं राष्ट्रपति होते हैं, कहीं प्रधानमंत्री होते हैं, कहीं चांसलर होते हैं, पांचों देशों में सब ने इसमें पार्टिसिपेट किया, ठीक। और क्योंकि ब्रिक्स में जब भी कोई सम्मेलन होता है या शिखर सम्मेलन होता है तो उसमें एक रूल है कि ब्रिक्स शब्द में जिस क्रम से कंट्रीज के नाम आते हैं उसी क्रम से अध्यक्षता होती है, ठीक है। तो अभी जो इस बार की अध्यक्षता की वो चीन ने की है, ठीक है। Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो इसके बाद जो करेगा कौन? साउथ अफ्रीका करेगा। तो ऐसा है कि इस बार की अध्यक्षता जो है राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने की, जो कि चाइना के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। तो राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने इस डिजिटल कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता की, जिसमें पांचों देश रशिया, आप यहाँ से क्रम से अगर थोड़ा सा जूम करके देखें तो समझ आ जाएगा, रशिया, इंडिया, चाइना, ब्राजील और साउथ अफ्रीका, पांचों देश के राज्य प्रमुख मौजूद थे। अध्यक्षता चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने की, ठीक है। और अगर मैं सदस्यों की बात करूं तो बार-बार मैं दोहरा ही रही हूं सदस्य देशों के नाम, इनमें शामिल होने वाले जो लोग हैं इनको भी आप जानते ही हैं, सिर्फ एक दो नाम है जो शायद आपके लिए नए होंगे। देखिए, रशिया से व्लादिमीर पुतिन ने हिस्सा लिया, इंडिया से प्रधानमंत्री मोदी ने हिस्सा लिया, चाइना से शी जिनपिंग ने लिया, ठीक है। इन तीनों के तो नाम आप जानते हैं। इसके अलावा मैंने दो देश और कहे, क्योंकि आप जानते हैं कि ब्रिक्स में आपका ब्राजील भी है और साउथ अफ्रीका भी है। तो ब्राजील और साउथ अफ्रीका के कौन है राष्ट्र प्रमुख? तो आप इनको जो देख पा रहे हैं ये हैं ब्राजील के राष्ट्र प्रमुख, ब्राजील के राष्ट्र प्रमुख जिनका नाम है Jair Bolsonaro. Jair, J A I R, Jair Bolso, B O L S O N A R O, Bolsonaro, ये ब्राजील के राष्ट्र प्रमुख हैं। और ये जो साउथ अफ्रीका के राष्ट्र प्रमुख हैं इनका नाम है सिरिल रामाफोसा। ऊपर लिख देती हूँ रामाफोसा, Cyril Ramaphosa. तो साउथ अफ्रीका के प्रमुख सिरिल रामाफोसा, ब्राज़ील के प्रमुख जैर बोल्सोनारो, रा, राष्ट्रपति शी जिनपिंग, चाइना के प्रधानमंत्री Modi and Vladimir Putin of Russia. These were the participants in this fourteenth annual summit. ठीक है, तो जो डायनेमिक मेन पार्ट मैंने देखने बोला था वो हो गया। कब आयोजित की गई, कहाँ आयोजित की गई, ठीक है, किस माध्यम से, कौन कौन से पार्टिसिपेंट्स थे, कौन से नंबर की मीटिंग थी। ठीक, तो भाई अब इस बार का जो विषय था जिन पर जिस जिसकी वजह से ये आयोजित की गई, जाहिर सी बात है ब्रिक्स आप जानते ही हैं कि एक कोई पर्टिकुलर मोटिव के लिए नहीं बनाई गई है, इन सभी देशों की एक ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए बनाई गई पॉलिटिकल ग्रुप है। तो ये लोग विभिन्न मुद्दों पर चर्चाएं करते हैं। इस बार का विषय अगर आप देखेंगे तो उच्च गुणवत्ता वाली ब्रिक्स साझेदारी को बढ़ावा देना, वैश्विक विकास के लिए एक नए युग की शुरुआत करना, ये दो मेन चीज़ों पर इन लोगों ने फोकस किया। ठीक है, मतलब एक हाई क्वालिटी वाली जो ब्रिक्स साझेदारी है, यानी लोगों के बीच में जो भी कोऑपरेशन है उसकी क्वालिटी को बढ़ाना, उसके अलावा ग्लोबल डेवलपमेंट के लिए एक नए युग की शुरुआत करना। आप जानते ही हैं कि ब्रिक्स देश दुनिया में जितनी पांच सबसे समृद्ध विकासशील देश हैं, विकासशील डेवलपिंग कंट्रीज, उनका ग्रुप है, है ना। तो इस वजह से ये लोग आगे जाके हो सकता है डेवलप कंट्रीज में भी आए, या आप ये कह सकते हैं कि ये लोग बिल्कुल अब चरम पर हैं विकासशील से विकसित देश बनने के। तो कहीं ना कहीं अपने आप को कोऑपरेशन के साथ पुश करते हैं कि ये भी सबसे समृद्ध देशों की सूची में शामिल हो जाएं। अपनी जीडीपी को पुश करना इनका मेन एम होता है। अब उस जीडीपी को पुश करने के लिए जो भी ज़रूरी समझौते होते हैं, जो भी ज़रूरी वार्तालाप होते हैं, वो सब ये करते हैं। ठीक है, तो global development and BRICS cooperation, इन दोनों पर ज़्यादातर चर्चाएं हुई। याद रहे कि इस पूरे समिट के दौरान जो ब्रिक्स प्लस देश हैं, इन्हें देखो, जैसे अभी आपने देखा कि जी सेवन भले उसमें शामिल नहीं है इंडिया, लेकिन उसके बाद भी प्रधानमंत्री मोदी अभी जर्मनी गए। अभी आप दो चार दिनों से देख ही रहे होंगे इस न्यूज़ को। इसका मतलब ऐसा होता है कि ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स की मीटिंग होती है जिसमें सदस्य देशों के अलावा कुछ एक्स्ट्रा देशों को भी इनवाइट किया जाता है और प्लस करके थोड़ा सा एक्सटेंशन कर दिया जाता है और कुछ और देशों को भी शामिल कर दिया जाता है। तो ऐसे ही ब्रिक्स में भी ब्रिक्स प्लस नाम से कुछ एक्स्ट्रा देशों को शामिल किया गया है और उनका भी सम्मेलन इस दौरान हुआ। तो भाई ब्रिक्स प्लस में जो ओरिजिनल ब्रिक्स के मेंबर्स नहीं है पर ब्रिक्स प्लस के मेंबर हैं, उनमें कौन-कौन शामिल है? इसमें संयुक्त अरब, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई, Saudi Arab, Egypt, Kazakhstan, Indonesia, Argentina, Nigeria, Senegal और थाईलैंड। यानी एशिया, साउथ अमेरिका और अफ्रीका, ये दोनों तीनों कॉन्टिनेंट्स के जितने विकासशील देश हैं उनको इसमें ब्रिक्स प्लस में शामिल किया गया। इनकी भी एक वर्चुअल मीटिंग हुई थी, एक आभासी बैठक इस दौरान हुई। ठीक है, तो ओरिजिनल ब्रिक्स के देशों की भी हुई और इनकी भी एक मीटिंग हुई। ठीक है, अब अगर हम विषय हमने देख लिया, अगर हम देखें कि किन बातों पर मेनली आम सहमति बनी या किन चीज़ों पर मुख्य चर्चाएं हुई, तो यूक्रेन में मानवीय स्थिति, जाहिर सी बात है वर्ल्ड वाइड अभी आप जो तीनों ही सम्मेलन देख रहे होंगे उन सभी में, या आगे आने वाले शायद कुछ महीनों में जितने भी सम्मेलन होंगे उन सभी में जाहिर सी बात है रूस यूक्रेन युद्ध का मुद्दा तो उठेगा ही और सबसे ज़्यादा चर्चा उसी की होगी। बस यहाँ दिक्कत यह है कि इस पूरे ब्रिक की जो मेंबर टीम है इसमें रूस स्वयं है, इसलिए बहुत ज़्यादा आलोचना तो हो नहीं सकती। पर हाँ, ये पूरे के पूरे जो इस रूस यूक्रेन युद्ध के तरफ इनका रुख था वो ये कि ये लोगों ने कहा, रूस से आग्रह किया कि आप यूक्रेन से बातचीत करें, यानी इन लोगों ने रूस यूक्रेन वार्ता को सपोर्ट किया। ऐसा नहीं है कि खुल करके रूस की निंदा की गई हो या कुछ भी ऐसा हो, क्योंकि खुद पांचों में रूस भी एक सदस्य देश है तो ऐसा हो ही नहीं सकता ना। लेकिन फिर भी बाकी सभी सदस्य देशों ने शांति की अपील की और रूस यूक्रेन वार्ता के लिए अपील की, सपोर्ट किया कि we are with both the countries and we want peace. ठीक है, तो एक तो मुद्दा वही रहा। उसके अलावा वहाँ पे मानवीय स्थिति क्या है, काउंटर टेररिज्म हमेशा से ब्रिक्स देशों के मुद्दे में शामिल रहा ही, तो टेररिज्म से निपटना। ई कॉमर्स में उपभोक्ता संरक्षण, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स जो तेज़ी से इन विकासशील देशों में बढ़ रहा है, उनमें कंज्यूमर प्रोटेक्शन को कैसे इंश्योर किया जाए, इस पर भी कुछ आम सहमति बनी। उसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थों की तस्करी से निपटने पर अधिक ध्यान दिया गया। तो देखा गया कि इन विकासशील देशों में पिछले कुछ वर्षों से जो आपके अल्कोहलिक ड्रिंक्स होते हैं या इंटॉक्सिकेटिंग प्रोडक्ट्स होते हैं, जो मादक पदार्थ होते हैं, उनकी गैर कानूनी तरीके से तस्करी की जा रही है, उससे कैसे निपटा जाए, इस पर भी मेनली चर्चा हुई। तो देखो, आतंकवाद और तस्करी, ये दो क्राइम से रिलेटेड मुद्दों पर चर्चा हुई। उसके अलावा किस तरह से ई कॉमर्स में उपभोक्ता को संरक्षण प्रोवाइड किया जाए, इस पर चर्चा हुई। और जाहिर सी बात है यूक्रेन में जो भी स्थितियां हैं उस पर इस पर चर्चा हुई। फाइन विद that, ठीक है। तो that is it with the dynamic part. कब आयोजित हुई, कौन से नंबर की थी, कहाँ हुई, कौन कौन पार्टिसिपेट किया था।
ठीक, और मुद्दे क्या क्या थे, चर्चा किन चीज़ों पर हुई, ये हो गया आपकी करंट से रिलेटेड। अब अगर स्टैटिक की बात करूँ तो मैंने कहा मैं स्टैटिक बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगी क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ब्रिक्स का जो फॉर्मेशन है वो सन 2006 में हुआ था, ठीक है, और सन 2010 में उसमें साउथ अफ्रीका जुड़ा था। दरअसल ओरिजिनली जो ब्रिक्स है वो ब्रिक था, उसमें एस नहीं जुड़ा हुआ था। तो 2006 में इसका फॉर्मेशन हुआ और 2010 में एस यानी साउथ अफ्रीका के जुड़ने के बाद अब वो हो गया ब्रिक्स। ये मैंने पहले भी कई लेक्चर्स में डील कर चुकी हूँ, ठीक है। और ये दुनिया की सबसे जो उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएं हैं यानी विकासशील डेवलपिंग कंट्रीज, उसका एक ग्रुप है जो मल्टी फैसेटेड तरीके से हर तरह के सेक्टर्स पे एक कोऑपरेशन के साथ काम करता है ताकि अपनी इकोनॉमी को ज़्यादा से ज़्यादा बूस्ट कर सके, ठीक है। कुछ एक दो एक्स्ट्रा बातें मैं आपको स्टैटिक में ज़रूर बता सकती हूँ, जैसे कि ये जो शब्द है ना ब्रिक, ये ऐसा नहीं कि 2006 में जब इसका फॉर्मेशन हुआ तभी अस्तित्व में आया। इस शब्द का ना इस्तेमाल सबसे पहले 2001 में हुआ था। एक ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे जिनका नाम था Jim O'Neill. Jim O'Neill, British अर्थशास्त्री जिम ओ नील ने ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना इन चारों को मिलाकर के बोला था ब्रिक अर्थव्यवस्था। तो कहा जाता है कि इस शब्द को कॉइन जिम ओ नील ने किया था, ब्रिक शब्द कह करके। एक साथ ही सभी देशों की अर्थव्यवस्थाओं को उन्होंने कहा था ब्रिक अर्थव्यवस्था। तो बस उसी शब्द को लेकर के 2006 में ब्रिक्स, ब्रिक का एक्चुअली फॉर्मेशन हुआ, ठीक है, याद रखिए। उसके अलावा एक दो पॉइंट्स और याद रखें कि ये जो ब्रिक्स देश हैं, ये जो पांचों देश हैं, इनका अगर आप कंट्रीब्यूशन देखें वर्ल्ड वाइड, तो इन पांचों देश में एक तो भाई इंडिया है, एक चाइना है, ब्राज़ील है, तो जाहिर सी बात है पॉपुलेशन वाइज एक तरफ सारे यूरोपीय देश, एक, एक तरफ अकेले चाइना और इंडिया हो जाता है, है ना। तो देखो इन पांचों देशों में अगर पॉपुलेशन की बात करें तो वैश्विक पॉपुलेशन का अकेला 41% पॉपुलेशन इन पांचों देशों की। बड़ी बात है ना, 200 सवा दो सौ देश हैं पूरी दुनिया में, उनमें अकेले जो पांच देश हैं, इन पांचों देशों की कुल मिला के पॉपुलेशन वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन का 41% कंट्रीब्यूट करती है, ये याद रखें। उसके अलावा क्योंकि ये विकासशील अर्थव्यवस्था है तो आपको ये भी जानना होगा, और ये कई बार पीएससी यूपीएससी में पूछता भी है, ब्रिक्स देशों के स्टैटिक पार्ट में ही पूछता है इसे, कि बताइए पांचों अर्थव्यवस्थाओं का कुल मिलाकर के जीडीपी कितना है। तो देखो पूरे वर्ल्ड की जितनी कंट्रीज हैं उनका अगर टोटल जीडीपी देखा जाए तो उसका अकेला 24% जीडीपी इन पांचों देशों का है। तो याद रखना वैश्विक जनसंख्या का 41% ब्रिक्स देशों का, वैश्विक जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का 24% ये पांच ब्रिक्स देश ही कंट्रीब्यूट करते हैं। और जो पूरा ग्लोबल ट्रेड है यानी कि जो वैश्विक व्यापार है उसमें अकेले 16% ब्रिक्स देश पार्टिसिपेट करते हैं। तो अपने आप में एक बहुत मजबूत ग्रुप है ये आर्थिक रूप से। 41% पॉपुलेशन, ठीक, 24% जीडीपी पूरे विश्व की जीडीपी की, और पूरे विश्व के व्यापार का 16% ब्रिक्स देशों का व्यापार होता है। तो इस वजह से पूरी दुनिया इनके सम्मेलन और इससे होने वाले जो निष्कर्ष हैं इनकी तरफ बिल्कुल नज़र गड़ाकर देख रही होती है कि अगर मदद की भी उन्हें ज़रूरत है तो भी ब्रिक्स देश हैं, चैलेंज भी कोई उनको अगर दे सकता है तो वो ब्रिक्स देश हैं, क्योंकि अर्थव्यवस्था के रूप में और ह्यूमन रिसोर्स सबसे इंपॉर्टेंट इनके पास जो हथियार है वो है ह्यूमन रिसोर्स। खासतौर पे इंडिया चाइना की पॉपुलेशन एक बहुत बड़ा हथियार है, इसको अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो देखिए ये दो खास तौर पे देश जो है वो आगे बढ़ करके विकसित देशों में शामिल हो सकते हैं। तो ह्यूमन रिसोर्स का पावर है और इकोनॉमी का भी पावर है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक स्टैटिक चीज़ें आप याद रखिए। 2006 में फॉर्मेशन, 2010 में साउथ अफ्रीका शामिल, जिम ओ'नील ने कॉइन किया था। और ये कुछ आंकड़े याद रखिए जो आपको काम आएंगे, पूछता है कभी कभी, ठीक है। So that is it with the first news. चौथा ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में इतना ही आपको पढ़ना है। बढ़ते हैं आगे। पिछले कुछ दिनों से बहुत चर्चा में रही जी सेवन समिट पर अब हम नजर डालते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने पिछले कुछ दिनों में जर्मनी की यात्रा की इसी सम्मेलन में भाग लेने के लिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जी सेवन सम्मेलन कहाँ क्यों हुआ, क्या इसका आउटकम रहा, और फिर फाइनली हम देखेंगे कि जी सेवन है क्या, इसके बैकग्राउंड स्टैटिक के रूप में। तो देखो ये जी सेवन समिट अभी ही कल ही यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को ही समाप्त हुई है। तो बहुत ज़्यादा इसके ऑफिशियल जो अनाउंसमेंट्स हैं वो फॉर्मली नहीं छप कर आए हैं, लेकिन कुछ बातें जिन पर चर्चाएं हुई हैं उनको हम देख सकते हैं। चलिए पहले हम स्लाइड्स में देख लेते हैं कि क्या कुछ दिया गया। तो the first thing is G seven की जो बैठक है वो 48वें नंबर की बैठक है जो जर्मनी में आयोजित की गई 26 से 28 जून के बीच में। 48वें नंबर की बैठक 26 से 28 जून के बीच में जर्मनी में आयोजित की गई। ठीक, याद रहे कि ये जो जी सेवन ग्रुप है इसमें इंडिया शामिल नहीं है। India is not a member of G seven. लेकिन जैसे अभी आपको मैंने बताया कि हर कोर ग्रुप कुछ एक्सटेंडेड मेंबर्स को अपनी मीटिंग में इनवाइट करता है या उन्हें अपने कोई सम्मेलन में हिस्सा लेने की इजाज़त देता है। तो ऐसे ही इस बार जो जर्मन प्रेसिडेंसी है जिसने इसको होस्ट किया था इस मीटिंग को, उसने कुछ देशों को अपने सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए इनवाइट किया था, आमंत्रित किया था, जिनमें अर्जेंटीना, इंडिया, इंडोनेशिया, सेनेगल और साउथ अफ्रीका शामिल हैं।
ठीक है, तो अभी आप जो प्रधानमंत्री मोदी की विजिट देख रहे थे जी सेवन में, तो इससे ये आप मत समझ लीजिएगा कि हम जी सेवन के मेंबर हैं। हम जी सेवन के मेंबर नहीं हैं। जो पहली बार पढ़ रहे हैं जी सेवन, वो इस चीज़ को गांठ बांध ले कि न्यूज़ में देखकर ये मत समझ लीजिएगा कि जी सेवन नाम के इस इंटरनेशनल, अ, जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका मेंबर है इंडिया। नहीं, हम मेंबर नहीं हैं। अभी आपने ब्रिक्स देशों में जो आभासी देशों की मीटिंग देखी, तो इसी तरह से आसियान में आप देखते हैं कि कई बार प्रधानमंत्री मोदी जाते हैं, तो इस वजह से कई ऐसे ग्रुप हैं जिसमें कोर ग्रुप के अलावा दूसरे देशों को इन्वाइट किया जाता है मीटिंग में। बस उसी तरह के इन्विटेशन में हम गए थे। जी सेवन का इंडिया मेंबर नहीं है। इंडिया के साथ साथ इन सभी देशों के प्रमुखों को बुलाया गया था, बस उसी सिलसिले में इंडिया भी इस मीटिंग में गया था। ठीक है, I hope ये बात बिल्कुल क्लियर है आपको। प्रधानमंत्री मोदी ने दो सत्रों में पर्यावरण, ऊर्जा, जलवायु, खाद्य सुरक्षा, स्वास्थ्य, लैंगिक समानता और लोकतंत्र जैसे विषयों पर अपनी बात रखी। जाहिर सी बात है, as we are not a member, लेकिन, लेकिन हम तब भी क्या है, क्योंकि इनवाइट किया गया तो हम अपना जो भी रुख है जो जी सेवन की तरफ है या हमारी जो भी आगे के प्लान्स हैं उसको विश्व पटल पर रखते हैं। कोई आधिकारिक हम ऐसा नहीं है कि कोई मेमोरेंडम साइन करते हैं क्योंकि we are not a member, but एक तरह के बोलने का अधिकार, सुनने का अधिकार, अपनी जो, अ, मर्ज़ी है, हमारे जो रुख है, हमारे जो ओपिनियन है उसको जाहिर करने का अधिकार हमको मिलता है इसके ज़रिए। तो हमने कई सारी चीज़ों पर अपने बातें रखी, जैसे कि environment concerns, energy concerns, climate change concerns, food security, health, gender equality and democracy. इन चीज़ों पर नरेंद्र मोदी जी ने इस जी सेवन की समिट में अपनी बातें रखी थी। ठीक है, और जाहिर सी बात है अब इसमें अगर आप देखें तो रूस शामिल नहीं है, और क्योंकि इसमें रूस शामिल नहीं है तो जाहिर सी बात है इनमें पूरी चर्चा किसकी हुई होगी, रूस यूक्रेन युद्ध की। आपने इस चीज़ को तो न्यूज़ में देखा ही होगा कि भर भर के सिर्फ और सिर्फ निंदा ही हो रही थी रूस के रवैये की जो उसने यूक्रेन की तरफ अपनाया है। जी सेवन के पूरे सम्मेलन के दौरान ये पूरे जो आपकी सात विकसित अर्थव्यवस्थाएं हैं, इन सभी ने रूस यूक्रेन युद्ध की निंदा की, रूस की निंदा की और जहां तक हो सके सभी से आग्रह किया कि आप रूस पर पाबंदियां लगाएं, जैसे कि अमेरिका ने, जैसे कि यू यूके ने, जैसे कि कुछ और पश्चिमी यूरोप के देशों ने किया है, रूस पर प्रतिबंध लगाए ताकि उनके ऊपर एक पॉलिटिकल प्रेशर बने। बस उसी चीज़ को बढ़ावा देने की अपील इस जी सेवन के माध्यम से की गई। सभी सदस्य देशों से कहा गया कि आप रूस को बॉयकॉट करने की कोशिश करें, वैश्विक पटल पर बॉयकॉट करने की कोशिश करें ताकि वो अपने इस अभियान को रोक दे, ताकि यूक्रेन की तरफ वो अपने रुख को बदल दे। तो भाई पूरी तरह से छाया रहा रूस यूक्रेन मुद्दा जी सेवन के सम्मेलन में जर्मनी में। ठीक है, क्लियर है चीज? तो आपने डायनेमिक पार्ट सारा देख लिया, कहाँ हुआ, कौन से नंबर की थी, किसने किसने पार्टिसिपेट किया। ठीक, अब बात आती है कि हमने ये तो देखा कि इंडिया से इन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, बट ओरिजिनल मेंबर्स जिनकी ये मीटिंग हुई, अब उनके बारे में जानते हैं। आप ये जो नीचे मैप्स दे पा, देख पा रहे हैं, ये एक्चुअली में seven original members of G seven है। ठीक है, जी सेवन के ओरिजिनल मेंबर्स हैं Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom and United States of America. तो यूएसए हो गया, Britain, Japan, Italy, Canada, France और जर्मनी, ये हैं जी सेवन देश। अब ये जी सेवन के जो सात देश हैं, ये किस आधार पे उनका गठन हुआ है, जी सेवन का मतलब क्या है, ये भी हम देखेंगे। लेकिन पहले क्योंकि ये सात देशों ने शिरकत की, इसलिए आप ये भी जान लें कि इन सात देशों के कौन राष्ट्र प्रमुख हैं, क्योंकि अभी आपने ब्रिक्स देशों में देखा ना कि पूरे पांचों ब्रिक्स देशों के राष्ट्र प्रमुखों के नाम आपको पता होने चाहिए। वैसे इन सातों देशों के भी प्रमुखों के नाम आपको पता होने चाहिए, क्योंकि ये सम्मेलन इन सातों देशों का ही हुआ ओरिजिनली। ठीक है, तो देखो इसमें तो ज़्यादातर जो है वो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि विश्व की सबसे हाईलाइटेड ये कंट्रीज़ हैं। तो मैं नहीं बताऊंगी कि यूएसए के हेड कौन है और यूके के हेड कौन है। ठीक है, तो मैं इसको कहीं मैंने इसको लिखा नहीं है, मैं एक सरसरी तौर पे सबके बता देती हूँ कि कौन-कौन हेड्स हैं। ठीक है, तो वैसे तो आपको पता होना चाहिए, फिर भी मैं दोहरा देती हूँ कि कौन-कौन प्रमुख हैं इन सभी के। कहीं राष्ट्रपति है, कहीं प्रधानमंत्री है, कहीं चांसलर है। तो भाई यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडन, ठीक है, यूके के कौन, बोरिस जॉनसन, ठीक, जापान के अभी अभी बने हैं कौन, फुमियो किशिदा, फुमियो किशिदा। उसके बाद इटली, इटली के कौन, मारियो द्रागी, ठीक है, इटली के। कनाडा का कौन है भाई, जस्टिन ट्रूडो, ट्रूडो को तो नाम आपने सुना होगा, जस्टिन ट्रूडो। फ्रांस के कौन है, इमैनुअल मैक्रोन, इमैनुअल मैक्रोन पढ़ा है हमने, अभी अभी नियुक्त हुए दोबारा अपने टर्म के लिए। और जर्मनी के भी अभी आपको कुछ current affairs पहले मैंने आपको बताया था, ओलाफ स्कॉल्स, ठीक है। तो देखिए यूएसए से जो बाइडेन, यूनाइटेड किंगडम से बोरिस जॉनसन, जापान से फुमियो किशिदा, इटली से मारियो द्राघी, कनाडा से जस्टिन ट्रूडो, फ्रांस से इमैनुअल मैक्रों और जर्मनी से ओलाफ शॉल्स। ये सारे राष्ट्र प्रमुख थे जिन्होंने जी सेवन की इस ओरिजिनल शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया था और इनवाइटी मेंबर्स के तौर पर इन देशों के राष्ट्र प्रमुख ने हिस्सा लिया जिनमें इंडिया शामिल था, और इस वजह से प्रधानमंत्री मोदी ने जर्मनी में शिरकत की। ठीक है, I hope आपको समझ में आया। That is the dynamic part of the G seven summit Germany, which was the forty eight summit.
फाइन, अब थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में चले जाते हैं। जी सेवन का नाम आया है तो आपने सदस्य देश तो देख ही लिए कौन से सदस्य देश हैं, अब बाकी की डिटेल्स देखते हैं। तो देखिए, जी सेवन का गठन 1975 में किया गया था, जिसमें UK, Canada, France, Germany, Italy, Japan और अमेरिका ये देश शामिल हैं। और इसकी खासियत ये है कि ये विश्व के सबसे समृद्ध अर्थव्यवस्थाएं हैं। जैसे आपको मैंने कहा कि ब्रिक्स देश जो हैं वो विश्व में जितने विकासशील देश हैं उन विकासशील देशों के सबसे समृद्ध, यानी वो हैं तो डेवलपिंग कंट्रीज ही, पर डेवलपिंग कंट्रीज जितनी भी होंगी 15, 20, 25, उनमें से सबसे टॉप 5 कंट्रीज हैं ब्रिक्स। लेकिन ये जो जी सेवन देश हैं दुनिया के सबसे जो विकसित देश है, जो सबसे समृद्ध या अमीर देश है, जिनकी जीडीपी सबसे ज़्यादा हाई है, उनका समूह है जी सेवन। विकसित देशों का समूह, दुनिया के टॉप 7 विकसित डेवलप्ड कंट्रीज का समूह है क्या? जी सेवन। समझ में आए बात? ठीक है, इसलिए इसलिए आप देख सकते हैं ये सारे बड़े-बड़े देश इसमें शामिल हैं। हालांकि याद रखिएगा कि जी सेवन और इंडिया जी ट्वेंटी में भी शामिल है। जी ट्वेंटी जो देश है ना, ये विकासशील और विकसित सभी देशों का एक समूह होता है, तो इसमें इंडिया भी है क्योंकि विकासशील है, इसमें ब्रिक्स के सभी देश भी आएंगे और जी सेवन के भी सभी देश आएंगे। तो जी सेवन और ब्रिक्स के सभी देश और भी कुछ एक्स्ट्रा देश मिला करके जी ट्वेंटी का एक ग्रुप बनता है, जो कि एक विकासशील अर्थव्यवस्थाओं का ग्रुप है। ठीक, जी सेवन का कोई औपचारिक चार्टर या सचिवालय नहीं है। जैसे कि होता है ना कि भाई कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है तो इसका कोई सेक्रेटरिएट होगा, इसका कोई इंटरनेशनल चार्टर होगा, इसका कोई ऐसा ऑफिशियल चार्टर या सचिवालय नहीं है। लेकिन जो चीज़ पे मैं फोकस कर रही हूँ उस पर ध्यान रखिए। अभी आपने ब्रिक्स में देखा कि वो जो ब्रिक्स देश हैं वो ग्लोबल पॉपुलेशन का कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, ग्लोबल जीडीपी का कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पर भी आप स्टैटिक पार्ट में देखेंगे कि जी सेवन के जो देश हैं वो वैश्विक आबादी का 10% है। अभी आपने देखा ब्रिक्स देश जो सिर्फ 5 है वो वैश्विक आबादी का 41% थे, और ये 7 सबसे अमीर देश वैश्विक आबादी का 10% है। तो अच्छी बात ये कि कम आबादी पैसा ज़्यादा, इसलिए गरीबी नहीं है, तो इनके ऊपर पॉपुलेशन प्रेशर नहीं है। बुरी बात ये कि क्योंकि इनके पास ह्यूमन रिसोर्स नहीं है तो ये एक हद में जाकर सीमित हो सकते हैं और हम उन्हीं ह्यूमन रिसोर्स का ज़्यादा बेहतर फ़ायदा आगे उठा सकते हैं। ठीक है, लेकिन विश्व का जो सकल घरेलू उत्पाद है यानी जीडीपी है, उसका ये अकेले 7 देश 31% कंट्रीब्यूट करते हैं, हम 24% करते हैं और ये जो 7 देश हैं वो 31% कंट्रीब्यूट करते हैं। और जाहिर सी बात है ये बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइज्ड हैं, ऑटोमेटेड हैं, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड का भी उत्सर्जन बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसका भी एक आकलन किया जाता है कि ये जो जी सेवन देश हैं ये ग्लोबल जो सी ओ टू का उत्सर्जन होता है उसका 21% योगदान अकेले इन्हीं देशों का है, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ हो, फैक्ट्रीज़ हो, ऑटोमेशंस हो, वो सबसे ज़्यादा इन्हीं देशों में, क्योंकि ये विकसित है। इसलिए ग्लोबल जो आपके कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन है उसका 21%। ये नहीं बोलूँगी अकेले सबसे ज़्यादा, देखो डेवलपिंग कंट्रीज डेवलप बनने के चक्कर में बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को उत्सर्जित कर रही है, पर ये ऑलरेडी डेवलप्ड है तो इनका भी कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है, विच इज़ 21%। ठीक है, तो जो ब्रिक्स में आपने दो तीन आंकड़े देखे थे वैसे ही आप जी सेवन के भी दो तीन आंकड़े देखें। आप दोनों में देखेंगे स्टैटिक पार्ट में कि गठन कब हुआ, सदस्य कौन कौन थे, किस तरह का ये ग्रुप है और इसके बाकी की जीडीपी और पॉपुलेशन के आंकड़े। ठीक, सो that is it. तो ये था चर्चा में रहा जी सेवन शिखर सम्मेलन, जिसमें एक इनवाइटी मेंबर के तौर पर प्रधानमंत्री मोदी ने शिरकत की। डायनामिक और स्टैटिक पार्ट को ध्यान रखें। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आखिरी न्यूज़ पर, जो कि है Commonwealth head of the government meet. Actually मैं चोगम सम्मेलन लिखी हूँ, एक्चुअली ये होना चाहिए छब्बीसवां चोगम या कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस सम्मेलन या राष्ट्रकुल या राष्ट्रमंडल देश कहा जाता है हिंदी में। तो ये होना चाहिए छब्बीसवां राष्ट्रकुल सम्मेलन या राष्ट्रमंडल देश सम्मेलन, या ये सम्मेलन वर्ड इसमें हटना चाहिए, it should be 26 CHOGM, क्योंकि एम का मतलब ही होता है मीटिंग। तो ये जो चोगम है ये एक्चुअली में, जैसे कि मैंने इसका फुल फॉर्म बताया, Commonwealth head of government meeting, ठीक है, C H O G M, Commonwealth head of government meeting. मतलब ये कि ये जो कॉमनवेल्थ नेशंस, जिनको हिंदी में हम राष्ट्रमंडल देश या राष्ट्रकुल कहते हैं, उनके जितने हेड ऑफ द गवर्नमेंट रहते हैं उनकी मीटिंग होती है चोगम। ठीक है, तो इसी कॉमनवेल्थ देश के 26वीं मीटिंग हुई कॉमनवेल्थ देशों की, जो कि रवांडा में आयोजित की गई। रवांडा का एक शहर है किगाली, वहाँ पर ये, सॉरी किगली, वहाँ पर ये मीटिंग आयोजित की गई। ठीक है, तो 26 नंबर की मीटिंग थी, कॉमनवेल्थ देशों की मीटिंग थी, रवांडा किगली में आयोजित की गई। ये मीटिंग द्विवर्षीय होती है, यानी हर दो वर्ष में एक बार होती है, एनुअल नहीं होती, बाइनियल होती है। ठीक, इस बार इस मीटिंग में हमारे यहाँ के जो विदेश मंत्री हैं उन्होंने शिरकत की, और सभी जानते हैं वो कौन है, एस जयशंकर। और इस बार के इस कॉमनवेल्थ की मीटिंग का जो मेन मोटिव रखा गया, जो विषय रखा गया, सब्जेक्ट रखा गया, वो था delivering a common future, connecting, innovating and transforming. Connecting, innovating and transforming. और ये भी डिसाइड किया गया, इस बार डिक्लेयर किया गया कि जो अगली सन 2024 की कॉमनवेल्थ की मीटिंग होगी वो समोआ में आयोजित की जाएगी। ठीक है, तो ये पहले बेसिक बेसिक भाई छोटी छोटी बातें याद रखो, कहाँ किसने आयोजित की, ठीक है, और इसका सब्जेक्ट मैटर क्या था, ये मीटिंग कितने दिनों में एक बार होती है और अगली मीटिंग कहाँ होगी। ये बेसिक बेसिक मैंने चीज़ें बताई। इस बार के इस मीटिंग में जिन तीन चार मुद्दों पे मेनली आखिरी सहमति बनी वो ये हैं: चोगम विज्ञप्ति, बाल देखभाल और संरक्षण सुधार पर किगली घोषणा, एक नया मेमोरेंडम साइन किया गया, सस्टेनेबल शहरीकरण पर घोषणा और लिविंग लैंड्स चार्टर, ये तीन चार मुद्दों पर मेनली यहाँ पर कुछ मेमोरेंडम्स एंड ट्रीटीज साइन की गई। ठीक है, तो चोगम विज्ञप्ति, उसके अलावा सस्टेनेबल शहरीकरण का मतलब होता है कि किस तरह से शहरों का विकास इस तरह से किया जाए कि फ्यूचर में संसाधनों की कमी नहीं होगी। और एक एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्यावरण से संबंधित चार्टर साइन किया गया, लिविंग लैंड्स चार्टर। इसको आप अलग से थोड़ा सा देख लेंगे, लिविंग लैंड्स चार्टर है क्या। ठीक है, ये हो गए आपकी डायनेमिक पार्ट। और आखिरी के जो तीन पॉइंट्स हैं वो है स्टैटिक पार्ट, कि जो मैं बार बार कॉमनवेल्थ नेशन बोल रही हूँ ये है क्या और इसमें कितने मेंबर्स आते हैं। ठीक, तो ये जो कॉमनवेल्थ नेशंस हैं जिनको हम राष्ट्रमंडल देश कहते हैं, इसमें कुल मिलाकर के 54 नेशंस आते हैं। ये 54 वो नेशंस हैं जो कभी ना कभी ब्रिटेन की कॉलोनी रहे हैं, यानी वो चौवन देश जहाँ कभी ना कभी ब्रिटेन ने शासन किया है, जैसे कि भारत। ठीक है, तो पूर्व ब्रिटिश शासित देशों का एक समूह है और इसके जो मुखिया होते हैं वो जाहिर सी बात है ब्रिटेन ही होता है। और ब्रिटेन की जो भी किंग या क्वीन होती है, जैसे वर्तमान में क्वीन एलिजाबेथ, ये कॉमनवेल्थ देशों की मुखिया कहलाती हैं। ठीक है, तो राष्ट्रमंडल देश चौ-, चौवन उन देशों का समूह है जहाँ कभी ना कभी ब्रिटेन ने शासन किया। आप कहेंगे कि इनको एक साथ एक ग्रुप के तौर पर अभी रखा ही क्यों गया है? वो इसलिए रखा गया है क्योंकि हमारी हिस्ट्री सेम है। इन पूरे चौवन देश, इंडिया इंक्लूडेड है इसमें, जाहिर सी बात है तभी इंडिया ने पार्टिसिपेट किया। इन पूरे चौवन देशों में ब्रिटेन ने शासन किया। तो भाई ऐसा होता है कि जब भी कोई देश किसी देश पर शासन करता है तो उस देश की बहुत सारी छवि उस कॉलोनी के ऊपर पड़ जाती है। जैसे ब्रिटेन ने हम पर शासन किया तो ब्रिटेन ने हमारे यहाँ जो प्रशासनिक ढांचा बनाया उसमें से बहुत कुछ आज भी कंटिन्यू है। हमारे यहाँ जो रोडें बनाई वो आज कंटिन्यू है, बहुत सारे जो डॉक्यूमेंटेशन और सिस्टम के हिस्से बनाए वो आज भी कंटिन्यू है। आप देखेंगे भाई इंडिया आज़ादी के बाद एकदम से तो नहीं बदल गया ना, बहुत कुछ ब्रिटिश प्रशासन का हिस्सा जो सही था हमने वही कंटिन्यू किया। तो उनका कल्चर, उनका रहन सहन, ठीक है, उनका प्रशासन, बहुत कुछ हमने आगे बढ़ाया। तो जैसे हमने बढ़ाया वैसे ही इन चौवन देशों ने भी बढ़ाया। इसका मतलब ये है कि वे share a very common background and history. All 54 nations share a common background and common history. जैसे इंग्लैंड क्रिकेट खेलता तो हम भी क्रिकेट खेलते हैं, तो बांग्लादेश भी क्रिकेट खेलता है, पाकिस्तान भी क्रिकेट खेलता है। तो ये सारे देश जहाँ पे कभी इंग्लैंड ने राज किया था सब क्रिकेट खेलते हैं क्योंकि इंग्लैंड क्रिकेट खेलता है, है ना। मैंने उस दिन बताया था जैसे स्पेन फुटबॉल खेलता है तो दक्षिण अमेरिका के ज़्यादातर देश फुटबॉल खेलते हैं क्योंकि स्पेन की कॉलोनीज रहे थे वो।
बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर भी मामला ये है कि चाहे भाषा की बात कर ले, रहन सहन की बात कर ले, कल्चर की बात कर ले, खेल की बात कर ले, खान पान की बात कर ले, प्रशासन की बात कर ले, बहुत कुछ कॉमन हो जाता है जब कोई देश किसी देश पर राज करता है। और ऐसे बहुत सारे देश हैं जहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर देश ने राज किया है, तो उन सब में कुछ ना कुछ कॉमन बातें होंगी। तो हम में और बाकी के तिरपन जो कॉमनवेल्थ देश हैं उसमें बहुत सारे कॉमन बातें हैं। तो जब हमको विकसित होना है तो जाहिर सी बात है हमारे कॉमन बैकग्राउंड को देखते हुए हम एक तरह की चीज़ों पर आम सहमति बना सकते हैं। भाई अगर हम पहले से एक लेवल ग्राउंड में हैं, बहुत कुछ हमारा जो कल्चर है, हमारा जो बैकग्राउंड है, हमारी हिस्ट्री अगर वो कॉमन है तो हम कॉमन इंटरेस्ट शेयर कर सकते हैं ना, आगे बढ़ने के लिए कॉमन रास्ता निकाल सकते हैं ना, हमारे लिए इजी होगा। एक जैसे ज-, आ, मतलब एक होता है ना, एक उर्दू में शेर है, हम जीन्स रा परवास कबूतर बा कबूतर बाज बा बाज, समझे कि नहीं? हम जीन हम जीन्स रा परवास कबूतर बा कबूतर बाज बा बाज का मतलब ये है कि जनरली एक जैसे लोग जो है वो एक साथ रहते हैं, ठीक, चाहे वो जैसे कबूतर है वो कबूतर के साथ ही रहता है, कबूतर कौए के साथ नहीं रहता, कबूतर कबूतर के साथ रहता है, बाज बाज के साथ रहता है। तो यूजुअली एक टेंडेंसी होती है कि सबके मकसद एक जैसे हल तब हो सकते हैं जब सब में कुछ ना कुछ कॉमन बात हो, तभी वो एक साथ ग्रो कर सकते हैं। तो इसलिए यूजुअली अगर आपका कॉमन कल्चर है, कॉमन बैकग्राउंड है, तो आप ज़्यादा सही तरीके से एक दूसरे को समस्याओं को समझ सकते हो और ज़्यादा सही तरीके से विकसित हो सकते हो। तो बस इसी की वजह से ये चौवन देश एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। और ये अलग-अलग पैमानों पर मीटिंग करते हैं, अलग-अलग मुद्दों पर मीटिंग करते हैं और अपने विकास के रास्तों को तय करते हैं, ठीक। तो कुल मिलाकर के ये चौवन देश हैं जहाँ पे कभी ब्रिटेन ने शासन किया था। इसका मुख्यालय लंदन है, जो इसकी प्रमुख है वो क्वीन एलिजाबेथ है, और इसकी स्थापना जो हुई थी वो 1931 में आया था। हालांकि उन्नीस सौ उनतीस में भी आप देखेंगे कुछ चीज़ें, 1926 में, लेकिन ऑफिशियली अगर आप देखेंगे तो कि राष्ट्रकुल या कॉमनवेल्थ का गठन कब हुआ था, तो 1931, 11 दिसंबर 1931 को कॉमनवेल्थ का गठन हुआ था, ठीक है, क्लियर है। तो ये आखिरी के तीन पॉइंट स्टैटिक के कि क्या है कॉमनवेल्थ देश, और इसके पहले के पॉइंट चोगम यानी कि हेड ऑफ गवर्नमेंट मीटिंग के डायनेमिक पार्ट से, ठीक। सो दैट इज इट, इतनी ही चीज़ें थी जो मुझे आज डील करनी थी। आज का पूरा वीडियो इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट समिट्स पर आधारित था, बहुत इंपॉर्टेंट है इसका दोनों स्टैटिक और डायनेमिक पार्ट, तो अच्छे से इसके नोट्स बनाएंगे। हालांकि ये आपको सारा जो मैटर जो स्लाइड्स में है वो आपको अगली मैगजीन में भी मिल जाएगा। बाकी कहीं कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ, पूछ सकते हैं। अगले हफ्ते फिर से मिलते हैं पॉलिटी के इंपॉर्टेंट घटनाओं के साथ। Thank you so much.